नमस्कार दोस्तों, हम आ चुके हैं देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। चीन ने आज भारत के बढ़ते वर्चस्व और प्रभाव को स्वीकार कर लिया है। चीन ने माना कि जो भारत अमेरिका की राजनीति बदल सकता है वो कुछ भी कर सकता है। कभी अमेरिका भारत को मानता था हिंद महासागर में सबसे बड़ा खतरा, वहीं अमेरिका आज दक्षिण चीन सागर से लेकर हिंद महासागर तक चीन को बताता है सबसे बड़ा खतरा। दरअसल वियतनाम के युद्ध के बाद अमेरिका ने ही चीन को मजबूत करने के लिए चीन को यूरोपियन यूनियन तक पहुंचाया था और दुनिया में मजबूत किया था। वहीं अमेरिका जो पहले चीन और पाकिस्तान का साथ देता था और भारत का विरोध करता था, वहीं आज भारत को यूरोपियन यूनियन तक पहुंचाना चाहता है। दरअसल मालदीव के मुद्दे पर बौखलाए चीनी मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने कहा है कि हिंद महासागर में भारत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। मालदीव पर सबसे ज्यादा प्रभाव भारत का है, यहां तक कि मालदीव की नेशनल सिक्योरिटी भी भारत के ही जिम्मे है। ऐसे में चीनी मीडिया ग्लोबल टाइम्स का कहना है कि हिंद महासागर पर भारत का एकाधिकार है, यहाँ भारत किसी की भी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकता। चीन का यूरोप और अफ्रीका तक ज्यादातर व्यापार हिंद महासागर से होकर ही गुजरता है। ऐसे में भारत कभी भी चीन का व्यापार बंद कर सकता है। चीनी मीडिया ग्लोबल टाइम्स का कहना है कि इसके बावजूद कोई भी देश चीन के हितों की परवाह नहीं करता। चीनी मीडिया ने कहा कि हिंद महासागर में सबसे शक्तिशाली देश भारत है, फिर भी वो चीन को अपने अस्तित्व के लिए खतरा मानता है। चीन के भोपू मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने भड़ास निकालते हुए कहा कि जो अमेरिका कल तक भारत को सबसे बड़ा खतरा मानता था, वहीं आज भारत को हिंद महासागर का सबसे बड़ा मसीहा मानता है। दरअसल चीन का डर अपने व्यापार को लेकर है। चीन बी आर आई को लेकर एक जाल बनाना चाहता था, वो बी आर आई तो पूरा नहीं हुआ, लेकिन ज्यादातर देश चीन के कर्ज के जाल में फंस गए। जो देश चीन के कर्ज में डूब गए हैं, वही देश आज चीन के विरोध में आवाज बुलंद कर रहे हैं। ऐसे में चीन को डर है कि भारत और अमेरिका चीन के खिलाफ बने इस माहौल का फायदा उठा सकते हैं और दुनिया में चीन को अलग थलग कर सकते हैं। चीन को सबसे बड़ा डर यह है कि जो देश चीन का कर्ज ना लौटा पाए, उन देशों को भारत और अमेरिका समर्थन दे सकते हैं। इस बात से साफ है कि चीन के अंदर भारत का खौफ है। इसी डर को छुपाने के लिए चीन आए दिन भारत और अमेरिका को धमकी देता रहता है। फिर मिलेंगे देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।